Welcome back to YouTube channel. हमने जो B.Ed 1st Semester की सीरीज स्टार्ट की है। यह सीरीज जो है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल है। तो अगर आप लोग को वीडियो हमारी अच्छी और हेल्पफुल लगा करे तो आप हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर किया करिए। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, सामाजिक विकास का जो है अर्थ क्या होता है? तो हम लोग उस प्रक्रिया को सामाजिक विकास की प्रक्रिया माना जाता है जिसके द्वारा वह सामाजिक परंपराओं और रूढ़ियों के अनुसार जो व्यवहार करता है तथा अन्य लोगों से सहयोग करना जो है सीखता है। दूसरे शब्दों में जो है सामाजिक विकास का अर्थ बालक का समाजीकरण करना, समाज में रहकर ही वह अपनी आवश्यकताओं की जो पूर्ति करता है और अपनी जन्मजात शक्तियों और प्रवृत्तियों का विकास करता है। उसकी समझ शक्तियों का विकास तथा आचरण व्यवहार का परिमार्जक और सामाजिक गुणों का विकास जो है सामाजिक वातावरण में ही संभव है। समाज में रहकर ही जो है दूसरों से संपर्क स्थापित करता है और धीरे धीरे जो है सामाजिक आदर्शों तथा प्रतिमाओं के अनुसरण करना जो है सीखता है। इस प्रकार सीखने और जो है समायोजन करने की प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है। समाजीकरण के विकास से बालक में जो है समायोजन की क्षमता उत्पन्न होती है। व्यक्ति सामाजिक प्राणी और शिक्षा समाजीकरण की प्रक्रिया जो है व्यक्ति अपने समाज की जो है वह जीवन शैली को जो है सिखाता है। समाज के मूल्यों और विश्वासों में आस्था रखने लगता है। अपने समाज में जो है अनुकूलन स्थापित करने की योग्यता को जो है सामाजिक विकास कहते हैं। घर, परिवार, पड़ोस, मंत्रिमंडली, विद्यालय, समुदाय, जनसंचार साधन और राजनीति, सामाजिक संस्थाएं बालक के जो है समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं। बालक के सामाजिक विकास को शैक्षिक दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। आधुनिक समय में शिक्षा के एक प्रमुख उद्देश्य व्यक्ति का सामाजिक विकास करना स्वीकार किया जाता है। अतः शिक्षा के द्वारा बालकों के न केवल शारीरिक व मानसिक विकास को प्रोत्साहित किया जाता है, वरन उसके जो है सामाजिक विकास को भी सही दिशा में प्रोत्साहित किया जा सकता है। क्वेश्चन हमारा क्या है, संज्ञानात्मक विकास का अर्थ क्या है? तो जन्म के समय शिशु में संज्ञानात्मक योग्यताओं का बोध का जो है अभाव रहता है, लेकिन जैसे जैसे जो है उसके शारीरिक एवं सामाजिक विकास की सीमा विस्तृत होती जाती है, वैसे वैसे जो है उसका ज्ञान जो है जटिल होता जाता है। इसके परिणाम स्वरूप संसार के बारे में उसकी जानकारी भी जो है जटिल होती है। बालक के चारों तरफ जो पर्यावरण उपलब्ध रहता है उसके मस्तिष्क में जो है उसकी जानकारी धीरे धीरे व्यापक, जटिल एवं जो है संगठित होती जाती है। जो पर्यावरण बच्चे के लिए प्रारंभ में निरर्थक मालूम पड़ता है वही उसके लिए जो है सार्थक बनता जाता है। जो पर्यावरण बच्चे के लिए जो है प्रारंभ में निरर्थक मालूम होता है वही उसके लिए जो है सार्थक बनता जाता है। पर्यावरण की वस्तुओं को समानता या असमानता के आधार पर वर्गीकृत जो है करने लगता है। बच्चों में जो है होने वाले ऐसे विकास को हम लोग संज्ञानात्मक विकास कहते हैं और पर्यावरण के साथ समायोजित स्थापित करने में संज्ञात्मक विकास की जो है महत्वपूर्ण भूमिका होती है। संज्ञात्मक का क्षेत्र जो है तथा महत्वपूर्ण काफ़ी व्यापक है। इसका सामान्य आशय यह है कि व्यक्ति ने अपने तथा पर्यावरण के बारे में किस प्रकार का मानसिक मानचित्र जो निर्मित किया है। व्यक्ति का मानचित्र जितना ही अधिक गहन, वस्तुनिष्ठ, तार्किक, संगठित एवं सूक्ष्म होगा, उसका व्यवहार भी जो पर्यावरण के प्रति उतना ही अधिक उपयुक्त होगा। संज्ञात्मक प्रक्रिया का प्रयोग जीवन के हर क्षेत्र में होता है। संवेदना, प्रत्यक्षीकरण, अधिगम, चिंतन, समस्या समाधान आदि जैसी जो है उच्च मानसिक प्रक्रियाओं में उसका विशेष महत्व है। संज्ञात्मक क्षमता की कमी से व्यक्ति को समायोजन में जो है कठिनाई होती है। यह क्षमता आयु एवं शिक्षा एवं जो है पूर्वानुभव आदि में जो है वृद्धि से जो है बढ़ती रहती है। उपर्युक्त विवेचन से स्पष्ट है कि संज्ञात्मक योग्यता एक अर्जित योग्यता है। बालक के समाजीकरण के साथ साथ जो है संज्ञात्मक योग्यता का भी विकास होता रहता है। अगला हमारा क्वेश्चन क्या है? संज्ञात्मक विकास की परिभाषा दीजिए। वाष्टा इत्यादि के अनुसार संज्ञान का आशय ऐसी उच्च स्तरीय मानसिक प्रक्रियाओं से है जैसे तर्कना एवं समस्या समाधान, जिसके माध्यम से मनुष्य को जो है विश्व को समझने का प्रयास करता है। स्टॉट ने लिखा है कि समझ एवं प्रभाविकता के साथ कार्य करने एवं बाह्य पर्यावरण के साथ सुविधाजनक ढंग से व्यवहार करने की योग्यता ही क्या है, संज्ञान है। सैफर एवं कीप ने लिखा है कि संज्ञात्मक विकास का आशय बच्चों में समय के साथ होने वाले मानसिक योग्यताओं में परिवर्तन से है, जैसे अवधान केंद्रण, प्रत्यक्षीकरण, अधिगम, चिंतन एवं जो है स्मरण इत्यादि। इस प्रकार स्पष्ट हो रहा है कि संज्ञान एक प्रकार की जटिल मानसिक योग्यता है। इस योग्यता के विकास की प्रक्रिया जन्मो जन्मोपरांत जो है प्रारंभ होती है और जीवन पर्यंत जो है चलती रहती है। इसी योग्यता का उपयोग करके जो है बालक अपने पर्यावरण को समझने का प्रयास करता है और यथोचित अनुक्रिया व्यवहार करता है। इस प्रक्रिया में जो है संवेदी प्रत्यक्षिक योग्यता, चिंतन, कल्पना, स्मृति एवं जो भाषा विकास की प्रक्रियाओं में से जो है महत्वपूर्ण योगदान मिलता है। क्वेश्चन हमारा कह रहा है संज्ञान की विशेषता बताइए या संज्ञान की विशेषता को जो है स्पष्ट कीजिए। तो व्यक्ति की क्षमता भी संज्ञात्मक योग्यता को जो प्रभावित करती है, चूँकि सक्षमता समायोजन स्थापित करने में जो है सहायक होती है, अतः यह संज्ञान का जो है एक प्रमुख निर्धारक है। पहला हमारा है संज्ञात्मक विकास में चिंतन, कल्पना, स्मृति और जो पूर्वानुभव का योगदान होता है। दूसरा हमारा है बच्चों का संज्ञान सरल और वयस्कों का जो है जटिल होता है। चौथा हमारा है संज्ञान की प्रक्रिया अव्यक्त होती है, बाहर से जो है इनका प्रेक्षण संभव नहीं होता क्योंकि यह प्रक्रिया व्यक्ति के जो है भीतर होती है। पांचवा हमारा है संज्ञात्मक संरचना में जो है परिवर्तन होता रहता है। और छठा हमारा है संज्ञानात्मक विकास में तार्किक चिंतन का विशेष महत्व है। इस योग्यता में वृद्धि के परिणाम स्वरूप संज्ञानात्मक योग्यता में भी जो है वृद्धि होती है। सातवां हमारा है संज्ञान एक विकासात्मक जो है प्रक्रिया है। और आठवां हमारा है संज्ञान जो है एक अर्जित योग्यता है। नौवां हमारा है इसके प्रतीकों का जो है उपयोग होता है। और दसवां हमारा है इसके अंतरण का जो है गोचर प्रदर्शित होता है।